हेलो दोस्तों, मैं रोहित आपके अपने YouTube channel Laksh technical classes में दोस्तों आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का जो सेशन रहने वाला है टॉप सामान्य विज्ञान थर्टी प्रश्न। दोस्तों टॉप तीस क्वेश्चनों की मैं बात करूंगा। दोस्तों बहुत ही शानदार सेशन रहने वाला है। दोस्तों अब से पिछले दस वीडियो मैंने टॉप टॉप क्वेश्चन जो साइंस के होते हैं वो मैंने वीडियो के माध्यम से फ्रेंड्स पढ़ाया है और सेशन इतना शानदार रहा कि बहुत ही क्वालिटी और बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन मैं आपको पिछले दस से लेकर पंद्रह वीडियो साइंस के मैंने डाले हैं, तो आप वीडियो के अंदर प्लेलिस्ट में देख लेना। बहुत अच्छा सेशन मैं आपको पढ़ा रहा हूँ फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स अगर और भी आप ऐसे वीडियो चाहते हो तो चैनल से जुड़े रहें और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना, अपने भाई बहनों को शेयर करना और अगर चैनल से पहली बार जुड़ रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर करना। तो दोस्तों बात करते हैं सामान्य विज्ञान के top thirty question, very important ये क्वेश्चन रहेंगे। तो दोस्तों देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन क्या है। और आज का पहला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पदार्थ का परमाणु सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? Question very very important question है और इसी टाइप के क्वेश्चन आजकल एग्जाम में पूछे जाते हैं। रेलवे NTPC हो, ग्रुप डी हो, SSC GD हो या फिर टेक्नीशियन हो, असिस्टेंट लोको पायलट हो। फ्रेंड्स आजकल नॉर्मल क्वेश्चन बहुत कम पूछे जाते हैं, हार्ड थोड़ा एग्जाम का लेवल थोड़ा हार्ड हो गया तो इसी टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप तीस क्वेश्चन पूरे कंप्लीट देखना और आपको अंदाजा हो जाएगा कि यही क्वेश्चन आपने अगर एग्जाम दी होगी तो ऐसे ही क्वेश्चन पूछे गए होंगे। रिपीटेड क्वेश्चन है और बहुत ही शानदार क्वेश्चन मैं आपके लिए लेके आया हूँ। ऐसे ही क्वेश्चन आजकल एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, परमाणु सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जॉन जॉन डाल्टन ने। B B is the right answer. पदार्थ का परमाणु सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था फ्रेंड्स? जॉन डाल्टन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडियो धर्मिता की खोज किसने की थी? रेडियो धर्मिता की खोज किसने की थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राइट आंसर हो जाएगा Henri Becquerel. D is the right answer. Friend top thirty question में से लास्ट में आप बताओगे कि आपने कितने क्वेश्चन सही किए और कमेंट में अपना स्कोर कार्ड जरूर बताएं कि आपने पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस कितने क्वेश्चन आपने सही किए। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाभिकीय संयंत्रों में ग्रेफाइट का उपयोग किया जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राइट आंसर हो जाएगा विमंदक के रूप में। B is the right answer. क्या फ्रेंड्स, नाभिकीय संयंत्रों में ग्रेफाइट का उपयोग किया जाता है विमंदक के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रोजन बम विकसित किया गया था। चार ऑप्शन आपके पास। हाइड्रोजन बम विकसित किया गया था, किसने किया था फ्रेंड्स? एडवर्ड टेलर द्वारा। A is the right answer. किसने किया था? एडवर्ड टेलर द्वारा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और चार ऑप्शन आपके पास किस सिद्धांत पर कार्य करता है फ्रेंड्स? तो ये करता है फ्रेंड्स अनियंत्रित नाभिकीय संलयन अभिक्रिया द्वारा, यानी D, D is the right answer. Question का राइट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? डी, अनियंत्रित नाभिकीय संलयन अभिक्रिया पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाभिकीय रिएक्टरों में विमंदक व प्रतिशीतक दोनों की तरह प्रयुक्त होने वाला पदार्थ। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राइट आंसर हो जाएगा भारी जल, भारी जल डी टू ओ, ये भारी जल का सूत्र friends D two O. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सा हाइड्रोजन का सम समस्थानिक आइसोटोप नहीं है? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आप क्वेश्चन देख के समझ गए होंगे कि आप इस सेशन को छोड़कर भागने की कोशिश करोगे और यही क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड्स इन क्वेश्चनों को आपको छोड़ना नहीं है। ऐसे ही वीडियो, चाहे आप मेरा वीडियो देखो, इस चैनल का वीडियो देखो, चाहे किसी और के वीडियो देखो, चाहे किसी भी यूट्यूब चैनल पर वीडियो देखो, इसी टाइप के क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं। ये क्वेश्चन ही आजकल पूछे जाते हैं क्योंकि इन क्वेश्चनों को आप छोड़कर वीडियो को स्किप कर देते हो और ईजी के चक्कर में अपनी सारी एग्जाम ख़राब कर लेते हो। तो यही क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा tellurium, D is the right answer, D is the right answer. Next question है, रक्त का पीएच मान कितना होता है? वेरी सिंपल सा क्वेश्चन है, सात दशमलव चार, C is the right answer. रक्त का पीएच मान कितना होता है फ्रेंड्स? सा, सात दशमलव चार, ये क्षारीय होता है फ्रेंड्स। अगर सात है तो उदासीन, सात से अगर ऊपर है तो क्षारीय और सात से नीचे है तो क्या बोलते हैं उसको फ्रेंड्स? अम्लीय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस गैस को दबाने से संपीड़न करने पर क्या होता है फ्रेंड्स? क्या होता है? दाब तथा तापमान दोनों बढ़ते हैं। किसी गैस को दबाने पर क्या होगा? दाब तथा तापमान दोनों बढ़ते हैं। परम शून्य ताप का मान कितना होता है? देखो ऐसे क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं, बिल्कुल वीडियो पूरा देखें, हाँ हाँ बिल्कुल पूरा वीडियो देखें, आपको बहुत मज़ा आएगा। और ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तीस क्वेश्चन आपको पूरे देखने हैं। राइट आंसर हो जाएगा बी, परम शून्य ताप का मान होता है माइनस दो सौ तिहत्तर degree Celsius, B is the right answer. Next question है, परम शून्य ताप है। अब फ्रेंड्स आपसे पूछ रहा है कि परम शून्य ताप क्या है, तो फ्रेंड्स ये है सैद्धांतिक रूप से न्यूनतम संभव तापमान। A is the right answer, A is the right answer. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सा ईंधन न्यूनतम पर्यावरण प्रदूषण फैलाता है? तो फ्रेंड्स ये कौन फैलाता है? बिल्कुल कोयला, sorry hydrogen. A is the right answer. Hydrogen जो है फ्रेंड्स न्यूनतम पर्यावरण प्रदूषण फैलाता है, हाइड्रोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बायोगैस संयंत्र संयंत्र से निष्कासित निम्नलिखित में से कौन सी गैस ईंधन गैस के रूप में उपयोग में आती है? चार ऑप्शन आपके पास, राइट आंसर हो जाएगा methane. D, D is the right answer. Biogas संयंत्र में निष्कासित निम्नलिखित में से कौन सी गैस ईंधन गैस के रूप में उपयोग में आती है? मीथेन। मीथेन फ्रेंड्स याद कर, याद रखना। निम्नलिखित जीवाश्म ईंधनों में से कौन सा स्वच्छतम ईंधन है? तो फ्रेंड्स स्वच्छतम ईंधन की बात करें तो राइट आंसर हो जाएगा कौन फ्रेंड्स? डी। प्राकृतिक जो गैस होती है फ्रेंड्स वह जीवाश्म ईंधन में सबसे स्वच्छतम ईंधन माना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे भारी धातु कौन सी है? तो सबसे भारी धातु osmium. C is the right answer. भारी धातु और हल्की धातु दो क्वेश्चन आपको पता होने चाहिए, तो सबसे भारी धातु ऑस्मियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा तत्व सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक है? तो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स बी, फ्लोरीन। फ्लोरीन जो है वो सर्वाधिक विद्युत का ऋणात्मक होता है। इस क्वेश्चन का जवाब आपको मालूम होना चाहिए। उम्मीद है कि सेशन आपको अच्छा लग रहा होगा। वीडियो आपको बहुत ही क्वालिटी से फोर के की क्वालिटी आपको मैं देता हूं फ्रेंड्स, बिल्कुल शानदार उच्च क्वालिटी, आपको कहीं भी दिक्कत नहीं आए, बिल्कुल आसान तरीके से आप क्वेश्चन को देखें और आपकी आंखों पे कोई फ़र्क ना पड़े, तो आप देख भी रहोगे कितना अच्छा आपको लग रहा होगा पढ़कर, बहुत ही सहज महसूस कर रहे होंगे। अगर वीडियो, वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो तुरंत लाइक कर दें, और अगर नहीं लग रहा है तो डिसलाइक कर दें, और लग रहा है तो फिर लाइक करो, कंजूसाई नहीं, शेयर करो, और पहली बार चैनल से जुड़ रहे हो तो सब्सक्राइब करो। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सोडियम को किस में डुबोकर रखा जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है। राइट आंसर हो जाएगा मिट्टी का तेल। C is the right answer, C is the right answer. सोडे का, धोने का सोडा रासायनिक सूत्र क्या है? फ्रेंड्स धोने का जो सोडा है उसका रासायनिक सूत्र पूछा है, राइट आंसर हो जाएगा N A two C O three. C is the right answer. N A two C O three धोने के सोडे का रासायनिक सूत्र होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बैंकिंग सोडा जिसे हम बोलते हैं खाने का सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है फ्रेंड्स? इसका राइट आंसर हो जाएगा N A H C O three. B is the right answer. धोने का सोडा पूछ ले तो N O two C O three, लेकिन यहाँ पूछ रहा है बैंकिंग सोडा फिर खाने का soda N A H C O three, बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्त स्राव को रोकने के लिए आमतौर पर किस एल्यूमिनियम लवण का प्रयोग किया जाता है? देखो कितना शानदार क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं इसको कहूँगा। Potash alum, A is the right answer. Potash alum जो होता है वो रक्त स्राव को रोकने के लिए आमतौर पर एल्यूमिनियम के लवण का प्रयोग किया जाता है, वह पोटास एलम। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, वह वैज्ञानिक जिसने रेडियम की खोज की, फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का जवाब आपको आना चाहिए, कमेंट कर जरूर बताना कि इसका राइट आंसर क्या होगा। अगर आपको क्वेश्चन का जवाब आता है तो आप भी कमेंट में बता सकते हैं। लेकिन लास्ट में आपको तीन क्वेश्चनों में से तीस क्वेश्चनों में से कितने क्वेश्चन आपने सही किए, आपका स्कोर कार्ड जरूर बताएं। कमेंट जरूर क्या करो, कमेंट में सिर्फ आपको पाँच सेकंड लगते हैं, कमेंट जरूर करो कि आपने कितने क्वेश्चन सही किए। B is the right answer. Madam Curie, radium की खोज किसने की थी फ्रेंड्स? मैडम क्यूरी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्याज लहसुन में गंध किस तत्व की उपस्थिति के कारण होती है? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा पोटेशियम। पोटेशियम जो है जिसके कारण प्याज लहसुन में क्या है फ्रेंड्स, गंध आती है। किसके कारण? पोटेशियम। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। गन पाउडर किस किस मिश्रण से बनता है? तो फ्रेंड्स गन पाउडर किस मिश्रण से बनता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चारकोल सल्फर पोटेशियम नाइट्रेट। बिल्कुल D is the right answer. Charcoal sulphur potassium nitrate gun powder का मिश्रण से बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीतल में कौन सी धातुएं होती हैं? देखो आपको क्वेश्चन देखकर समझ में आ गया होगा कि क्वेश्चन कितना शानदार है। तो पीतल में जो धातु होती है फ्रेंड्स होती है तांबा और जस्ता। बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, कांसा किसका मिश्रण होता है? अब फ्रेंड्स कांसे का पूछ रहा है तो राइट आंसर हो जाएगा तांबा और टीन का। ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में आता है और पूछा जाता है। कांसा किसका मिश्रण होता है? तांबा और टीन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्यूज तार किससे बनती है या बनता है? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा टीन और सीसा। A is the right answer. ये क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लगा लो आप, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फ्यूज तार किससे बनता है? बनती है टीन और सीसे की मिश्र धातु से, याद रखना। हाइड्रोजन की खोज किसने की थी? अब देखो क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है, राइट आंसर हो जाएगा कैवेंडिश ने। हाइड्रोजन की खोज किसने की थी friends? Cavendish. A is the right answer. A इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। किस तत्व को रसायन विज्ञान में आवारा तत्व की संज्ञा दी गई? देखो कितना शानदार क्वेश्चन है, ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं फ्रेंड्स एग्जाम में, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इसको आप क्या फ्रेंड्स स्टार लगा लो, इसको फ्रेंड स्टार लगा लो आप। राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल hydrogen. C is the right answer. C is the right answer. Next question, हीरा और ग्रेफाइट किसके अपर रूप है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राइट आंसर कार्बन। हीरा और ग्रेफाइट किसके अपर रूप है? कार्बन के। याद रखना कार्बन के अपर रूप है। क्या फ्रेंड्स? कार्बन के अपर रूप होते हैं। स्टार लगा लें इसको भी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्बन का शुद्धतम रूप क्या है फ्रेंड्स? हीरा है। इसको भी आप स्टार लगा लें, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। कार्बन का शुद्धतम रूप क्या है? हीरा। उम्मीद है कि टॉप थर्टी क्वेश्चन आपको अच्छे लगे होंगे, और अगर आपको वाकई में अगर दिल से मन से वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक ज़रूर कर दे फ्रेंड्स। आपके लाइक से ही, वो लाइक ही है आपका जो हमको वापस से वीडियो बनाने के लिए उत्साहित करता है, उत्तेजित करता है। हमारा मन बहुत खुश हो जाता है कि यार हमारे वीडियो हमारे फ्रेंड्स हैं, हमारे छोटे बहन भाई हैं जो लाइक कर रहे हैं, तो लाइक ज़रूर करें और अपना स्कोर कार्ड बताएं कि तीस में से कितने क्वेश्चन आपको आपने ठीक किए या सही किया। चैनल से पहली बार जुड़ रहे हो, अगर ऐसे वीडियो चाहते हो तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, फिर से आऊँगा, ज़रूर आऊँगा। नमस्कार।